Exercise four point two question number three. Find two numbers whose sum is twenty-seven and product is one hundred eighty-two. दो संख्याएं हमें ज्ञात करना है जिनका सम सत्ताईस है और प्रोडक्ट एक सौ बयासी है। तो हम इसे सॉल्व करते हैं। Let the first number let the first number be x and other number number be twenty-seven minus x. According to question question अब यहाँ पर हम सत्ताईस माइनस एक्स कैसे लिख रहे हैं, तो इसे समझना चाहिए आपको कि जैसे टू नंबर्स है, मान लो टू नंबर्स को प्लस करने पर फाइव आता है, अगर उसमें से वन नंबर टू है तो सेकंड वाला क्या होगा, सोच कर बताइए। तो क्या होगा, थ्री होगा। थ्री कैसे होगा, जब हम टोटल में से पहले वाले नंबर को माइनस कर देंगे तो हमें अदर नंबर मिल जाएगा। तो हमने यहाँ पर वही किया है कि टोटल में से पहले वाले नंबर को माइनस किया है तो हमें अदर नंबर मिला है। ठीक है, तो इन दोनों का जो प्रोडक्ट है वो कितना दे रखा है उसने हमें क्वेश्चन में एक सौ बयासी। अब इसे हम सॉल्व कर लेते हैं। x का सत्ताईस में इंटू किया तो सत्ताईस एक्स और x का माइनस एक्स में तो प्लस माइनस माइनस x की power two is equal to one hundred eighty two. हम यहाँ से इसे व्यवस्थित करके लिख लेंगे। माइनस का एक्स स्क्वायर आगे लिख लिया मैंने, इनका साइड चेंज नहीं किया है। जब हम साइड चेंज करते हैं तो साइन बदल जाते हैं। यहाँ पर तो हमने इसकी जगह बदल दी है, एक्स स्क्वायर को आगे लिख दिया है, इसको पीछे लिख देंगे। प्लस का ट्वेंटी सेवन एक्स, इसके आगे कोई साइन नहीं है मतलब प्लस का है। ये वन हंड्रेड एटी टू को इक्वल के इधर लिया तो इसका साइन चेंज हो जाएगा और इधर क्या हो जाएगा, जीरो। अब हम इस नेगेटिव साइन को यहाँ से हटा देते हैं। रिमूव करने के लिए हम पूरे को माइनस साइन से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो on multiplying by minus sign, तो जो नेगेटिव वाले हैं वो पॉजिटिव हो जाएंगे और जो पॉजिटिव हैं वो नेगेटिव हो जाएंगे।
equal to zero. अब यहाँ पर एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है आपके सामने, वन, और लास्ट कांस्टेंट टर्म कितनी वन हंड्रेड एटी टू। इन दोनों का इंटू करने पर कितना आएगा वन हंड्रेड एटी टू। ये मैं रफ वर्क कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो अब इसे आप देखेंगे, ये इस टाइप के सवालों में हमेशा बच्चों को दिक्कत आती है उनके फैक्टर निकालने में, तो आप यहाँ पर सीख लीजिए किस तरह से करेंगे। अब हमें मल्टीप्लाई करने पर क्या मिलना चाहिए, वन हंड्रेड एटी टू मिलना चाहिए। अगर हम मल्टीप्लाई करें तो मीडियम टर्म को इस तरह से तोड़ना है हमें, मल्टीप्लाई करें तो वन हंड्रेड एटी टू आए और प्लस या फिर माइनस करें तो ट्वेंटी सेवन मिले। ये बातें हमें इस तरह से हमें इसको तोड़ना होगा मीडियम टर्म को। तो हम इसे कर करके देखेंगे पहले। तो हम क्या करते हैं कि वन हंड्रेड एटी टू का वन में इंटू किया तो कितना आया वन हंड्रेड एटी टू। तो इसका हम एल सी एम ले लेते हैं, टू नाइन जा एटीन, टू वन जा टू। अब ये किससे चले जाएगा, सेवन से, थर्टीन टाइम, और ये थर्टीन से चला जाएगा। अब इनको आपस में करके देखो, सेवन टू जा फोर्टीन, छोटे छोटे नंबर्स का पहले मल्टीप्लाई करो तो सेवन टू जा फोर्टीन इंटू थर्टीन, इनका आपस में इंटू करेंगे तो कितना आएगा वन हंड्रेड एटी टू। और इन दोनों को आपस में प्लस करके देख लो, फोर और थ्री कितना हो गया सेवन, और वन और वन टू। तो मल्टीप्लाई करने पर वन हंड्रेड एटी टू आ रहा है, और ये हमने सेवन टू जा फोर्टीन ले लिया, मतलब जो छोटी छोटी संख्या उनका आपस में मल्टीप्लाई करके अलग लिख लो और जो बड़ी वाली है उसे अलग लिख लो, और अलग अलग तरीके से हम पेयर बना बना के करते हैं सॉल्व, उससे हमें पता चल जाता है। तो फोर्टीन इंटू थर्टीन इनका मल्टीप्लाई करने पर वन एटी टू आ जाएगा, प्लस करने पर ट्वेंटी सेवन आ जाएगा। तो इस तरह से हम पता लगा लेते हैं। तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस का फोर्टीन एक्स और माइनस का थर्टीन एक्स प्लस का वन हंड्रेड एटी टू। यहाँ पर टू टू के पेयर बना लो, यहाँ पर क्या हो जाएगा x common आ जाएगा, x minus fourteen, इन दोनों में से थर्टीन कॉमन आ जाएगा, x minus fourteen. Common सही लिया है या नहीं लिया है ये चेक कर सकते हैं हम। कैसे कर सकते हैं, जैसे इसका इसमें इंटू करो तो माइनस का थर्टीन एक्स ये मिल गया हमें, minus minus plus thirteen fourteen का इंटू करेंगे तो वन हंड्रेड एटी टू, बिल्कुल राइट है। अब यहाँ पर हम इन दोनों फैक्टर में से x minus fourteen, इन दोनों ये टर्म और ये टर्म से x minus fourteen factor ही कॉमन आ रहा है, तो उसे कॉमन ले लेंगे हम। इधर से x minus fourteen निकाला तो क्या बचा x, और इधर से x minus fourteen निकाला तो क्या बचा माइनस का थर्टीन। इसको रख दो जीरो के बराबर। अब x minus fourteen equal to zero और x minus thirteen equal to zero, तो x की वैल्यू फोर्टीन और यहाँ पर x की वैल्यू थर्टीन। तो ये दोनों ही आंसर बिल्कुल राइट होंगे, है ना। अगर हम When x equal to अगर हम फोर्टीन लेते हैं तो ये फर्स्ट नंबर हमारा हो गया। When x equal to fourteen हमारा फर्स्ट नंबर है, तो सेकंड नंबर क्या हो जाएगा, सेकंड नंबर हमारा क्या हो जाएगा, हमने क्या माना था सेकंड नंबर को सत्ताईस माइनस एक्स, जो अदर नंबर है वही, तो सत्ताईस माइनस एक्स तो कितना हो गया ये, x की जगह पर क्या रख दोगे फोर्टीन, कितना हो गया थर्टीन, ठीक है। और when x equal to thirteen को हम फर्स्ट नंबर माने तो अदर नंबर क्या हो जाएगा, other number twenty seven minus x, मतलब कि ट्वेंटी सेवन माइनस अब x की जगह पर क्या रख लोगे थर्टीन, तो कितना मिल गया फोर्टीन। तो दोनों तरह से हमें अगर हम थर्टीन को फर्स्ट नंबर मानते हैं तो सेकंड नंबर हमें फोर्टीन मिल जाएगा, और फोर्टीन को फर्स्ट मानते हैं तो सेकंड नंबर हमें थर्टीन मिल जाएगा। इस तरह से हमारा ये सवाल कंप्लीट होता है। धन्यवाद। कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके हमें बताएं, और धन्यवाद।